हेलो फ्रेंज वेलकम बेक टो यू हेल्पिंग आई टीवी फ्रेंज जैसा कि आप लोग जानती होगी कि प्रेग्नेंसी में बहुत सारे हार्मोनल परिवर्तन हो जाते हैं उसी दौरान आपके इस्तनों में भी बहुत परिवर्तन होने लगते हैं इसलिए प्रेग्नेंसी में सही ब्रा का चुनाओ करना बेहत जरूरी है आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि प्रेग्नेंसी में कैसी ब्रा पहननी चाहिए तो चलिए फ्रेंड सुरू करते हैं प्रिगनेंसी के दोरान आपके इस्तन पहले की तरह नहीं रहते ये पहले से भी अधिक भारी वा संबेदन सील हो जाते हैं इसलिए हमेशा प्रिगनेंसी में अपनी ब्रा का नंबर बदल कर बड़ी ब्रा पहनना सुरू करने ब्रा का आकार भी चेक करके जरूर देखें ये आपको इस्तनों को पूरा ढखे हुए होना चाहिए प्रिगनेंसी में अगर आप टाइट ब्रा पहनती हैं तो आपको ब्लड प्रेशर घबराहत बेचैनी मूट सही ना रहना जैसी समस्याएं पैदा हो जाती हैं जो आपके दिए प्रिगनेंसी में बिल्कुल भी सही नही हैं और दूसरी खतननाग बाद ज्यादा टाइट ब्रा पहनने से आपके इस्तनों में खुजली और पसीना की समस्या रहेगी जिससे आपके इस्तनों में भारी मात्रा में स्ट्रेच मार्स पड़ सकते हैं इसलिए धिली ब्रा का इस्तिमाल करें ताकि वहाँ पशीना या इस्तनों में दवाव ना बन पाए दूसरी बात हमेशा अच्छे फैबरिक की और अच्छी क्वाल्टी की ब्राही पहने यदि आप सस्ती और घटिया फैबरिक की ब्राह पहनती हैं तो आपके इस्तन जादा सम्मेदन सील होने की बज़य से रैशिस दाने खुजली पर सकती ह जो स्ट्रेच मार्क्स को निवंतरन देते हैं और अगर आपको प्रिग्नेंसी के दौरान ब्राह पहनने से ज़्यादा दिक्कत समझ में आती है तो आप ब्राह पहनना छोग दें क्योंकि ये आपके लिए सही नहीं है कि आपको कोई भी परिशानी हो तो फ्रेंड्स उम्म सब्सक्राइब करना मत भूलेगा थैंक यू